घमंडिया गठबंधन सिर्फ नाम रख लेने से इंडिया कोई इंडिया नहीं हो जाता है। तो ये जो टुकड़े टुकड़े गैंग है, जो कोई चाइना से पैसा लेकर Narendra Modi जी का विरोध कर रहा है, मतलब कहीं कोई लड़ाई में नहीं रहेगा। और इस बार तो 400 पार का लक्ष्य है। बिहार में जो मीडिया पर सेंसरशिप है, पहले उसको तो आज़ाद करें आदरणीय nitish kumar जी। और लालू प्रसाद यादव जी का जब भाषण हमने देखा तो वह अपनी पुत्री से स्टार्ट करते हैं, वहां भी परिवारवाद। आप मुख्यमंत्री रहें, आपकी पत्नी मुख्यमंत्री रही, अब आपका पुत्र उप मुख्यमंत्री है, तो ये परिवारवाद का जो पोषक जो कहा जाता है। अरविंद केजरीवाल अध्यादेश पर जब उनको समर्थन प्राप्त हुआ तब उस बैठक में आए हैं। क्योंकि जब से बात चली है कि वन नेशन और वन इलेक्शन, अब इनमें हड़बड़ाहट है। माननीय प्रधानमंत्री हैं जो देश के आज तमाम विश्व के ताकतवर नेता दिल्ली में जुट रहे हैं जी ट्वेंटी के बैठक में। माननीय प्रधानमंत्री जी के ही नेतृत्व में देखिए देश आज चारों तरफ सुरक्षित और विकास कर रहा है। नेशन और वन इलेक्शन अगर हो जाता है तो आप देखिए कि यही विधानसभा के टिकट के लिए कांग्रेस और आरजेडी और वाम दल में कैसे सिर फुटव्वल हो जाएगा।
INDIA गठबंधन की तीसरी बैठक मुंबई में समाप्त हो गई। दो दिवसीय बैठक चली। Lalu-Nitish समेत तमाम जो धुरंधर थे, 26 पार्टी के तकरीबन 60 नेता शामिल हुए। एक एक करके तमाम नेताओं का आपने भाषण सुना, कई बातें सामने निकल के आई। लालू प्रसाद यादव ने सीधे तौर पे कहा कि हम लोगों ने कसम खाया है कि Narendra Modi को बेदखल कर देंगे सत्ता से। सीट शेयरिंग को लेकर भी चीजें अब धीरे धीरे स्पष्ट होती दिख रही है। समन्वय समिति का गठन कर दिया गया है, अब वो समन्वय समिति तमाम दलों के साथ समन्वय स्थापित करेगी। मेरे साथ एनडीए के सहयोगी राष्ट्रीय लोजपा के प्रवक्ता चंदन सिंह। एक तरफ विपक्षी एकजुटता की बैठक धनाधन हो रही है, सीट शेयरिंग तक की बात आ गई है और आप लोग कहीं दिख नहीं रहे हैं।
देखिए, ये घमंडिया दलों का एक बैठक था जो पटना से ही जिसकी शुरुआत हुई, और उस बैठक के में जो तमाम नेता शामिल हुए, अभी वो मीडिया को संबोधित कर रहे थे और मैं, मैं, मैं भी देख रहा था वो। देखिए, आदरणीय nitish kumar जी हों या आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी हों या कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय खड़गे जी हों, किसी के बातों में देश की जनता के लिए कोई भी मैसेज नहीं था। आप समझ लीजिए कि आदरणीय nitish kumar जी ने कहा कि मीडिया पर कब्जा है। आप बताइए कि पिछले सत्रह साल में बिहार के मुख्यमंत्री आदरणीय nitish kumar जी हैं, और nitish kumar जी का अगर कोई भी अखबार उठाइएगा तो तकरीबन इनका खबर और इनकी पार्टी और इनके गठबंधन का खबर आप देखिएगा तो तकरीबन सत्तर प्रतिशत भाग में इनका कब्जा है। उसके बावजूद ये बता रहे हैं कि मीडिया पर तो कब्जा हो गया है ना जी, आप लोग भी आज़ाद होइएगा ना।
तो जो बिहार में जो मीडिया पर सेंसरशिप है, पहले उसको तो आज़ाद करें आदरणीय nitish kumar जी। और लालू प्रसाद यादव जी का जब भाषण हमने देखा तो वह अपनी पुत्री से स्टार्ट करते हैं, वहाँ भी परिवारवाद कि हमारी पुत्री ने हमको किडनी दिया, तो उनका दायित्व था, कर्तव्य था, देना चाहिए था और उन्होंने दिया भी। इसका स्वागत तो पूरे देश में हुआ है, कहाँ किसी ने विरोध किया। लेकिन आप बता रहे हैं कि अमित शाह कब के नेता हैं, तो आपको मालूम होना चाहिए कि दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह जी रहे हैं और देश के गृह मंत्री वर्तमान में हैं। आप उनको कह रहे हैं कि वो कब के नेता हो गए, तो आप, आप अपने पुत्र से कंपेयर कीजिएगा क्या? आप मुख्यमंत्री रहे, आपकी पत्नी मुख्यमंत्री रही, अब आपका पुत्र उप मुख्यमंत्री है। तो ये परिवारवाद का जो पोषक जो कहा जाता है वो है। आप देखिए आदरणीय सोनिया गांधी जी के पुत्र राहुल गांधी हैं, परिवारवाद तो चल ही रहा है ना। इनके पास कोई भी विजन देश के लिए नहीं है बिरजू जी। और देश की जनता जो 140 करोड़ देश की जनता है वह स्पष्ट रूप से जानती है माननीय प्रधानमंत्री जी के अपोजिट में किसका चेहरा है। अब बताइए, हम लोग तो बहुत काफी लंबे समय से सुन रहे हैं कि nitish kumar जी संयोजक बनेंगे। अब nitish kumar जी को वहां भी संयोजक कोई नहीं बन-, बनाया। अब क्या हो रहा है इसमें, कोऑर्डिनेशन कमेटी बना है, कोई सीट पे बात करेगा, कोई लोगों पे बात करेगा, कोई कुछ पे बात करेगा, लेकिन काम का कोई चीज नहीं है। देखिए अलग-अलग राज्यों में घूमकर उस जगह का जो मशहूर व्यंजन है उसको चखना, घमंडिया जो गठबंधन है इसका मूल उद्देश्य वही है।
एक सवाल ये भी उठता है ना कि भाई एक तरफ आप लोगों से काफ़ी फास्ट INDIA गठबंधन दिख रही है, बैठकों का दौर चल रहा है, बातचीत हो रही है, छब्बीस छब्बीस पार्टियां एक साथ बैठ रही है, आप लोग के साथ संख्या बल में हिसाब से कम है। दूसरी सवाल, दूसरी बात है कि भाई आप लोग कहाँ दिख रहे हैं, बैठक भी नहीं हो रहा, सीट को लेकर भी चुनाव नज़दीक आ रहा है, यहाँ तक चुनाव प्रचार की बात कही जा रही है कि हम लोग जल्द ही चुनाव प्रचार में भी जाएंगे, ग्राउंड जीरो पर होंगे, मुद्दों के साथ बातचीत करेंगे।
देखिए आप बैठक तो कर रहे हैं, निकलकर क्या सामने आ रहा है? पटना में बैठक की शुरुआत हुई, बेंगलोर में हुई, अब मुंबई में हो रही है, तो निकलकर कंक्रीट क्या आया? क्या मुख्यमंत्री जी कोई ऐसा कोई फार्मूला देश के सामने रखे हैं कि देखिए तमाम लोग आपकी बिहार को हम जिस तरीके से पिछले सत्रह साल में गर्त में पहुंचाए हैं, देश भी हमारे हाथ में दीजिए, हम भी गर्त में पहुंचाएंगे। कौन ऐसा नेता है? महबूबा मुफ्ती जो धारा तीन सौ सत्तर को पुनः स्थापित करना चाहती हैं, क्या उनका कोई मॉड्यूल है? अरविंद केजरीवाल अध्यादेश पर जब उनको समर्थन प्राप्त हुआ तब उस बैठक में आए हैं। आज पंजाब का क्या हालत है आप देख लीजिए, वहां पर सिविल वॉर की स्थिति आ गई है। तो जो भी इनके गठबंधन के नेता हैं, क्या यह दावे से कर सकते हैं कि देश इनको स्वीकार कर रहा है? जहां तक बात रही, देखिए इनमें खलबली है, क्योंकि जब से बात चली है कि वन नेशन और वन इलेक्शन, अब इनमें हड़बड़ाहट है कि दोबारा ये जनता के बीच में नहीं आ पाएंगे, और ये होना भी चाहिए। बहुत लंबे समय से ये पेंडिंग है। देश की आबादी आज 140 करोड़ से ऊपर पहुंच गई है। पुराने ढर्रे पर हम लोग चल रहे हैं इलेक्शन पद्धति में, कभी बिहार में चुनाव, कभी झारखंड में, कभी कहाँ कभी कहाँ। एक बार चुनाव हो और उसके बाद सभी लोग विकास के कार्यों में लगे। तो हम लोग जो देख रहे हैं आपके माध्यम से, मीडिया के माध्यम से, घमंडिया गठबंधन सिर्फ नाम रख लेने से INDIA कोई INDIA नहीं हो जाता है। उसके लिए विजन चाहिए और उसके लिए पुराना जो काम आप किए हैं वही कहीं ना कहीं आगे उसका एग्जाम्पल सेट होगा। तो कुछ इन लोगों के पास नया कहने को नहीं था।
एक अंतिम सवाल ले लेते हैं आपसी समन्वय को लेकर, चूंकि तस्वीरें INDIA गठबंधन की साफ दिख रही है, वहाँ सीटों को लेकर लड़ाई झगड़ा नहीं दिख रहा बॉस, लेकिन आप लोग के गठबंधन जो है एनडीए गठबंधन, वहाँ पे कोई चाचा भतीजा लड़ रहा है, उधर मांझी जी का अलग महत्वाकांक्षा है, उपेंद्र कुशवाहा की अलग महत्वाकांक्षा है, भाजपा करिए कि नहीं भाई आप अपने औकात में रहिए, तीन चार सीट से ज़्यादा किसी को देने वाले नहीं है।
देखिए, हमारे एनडीए गठबंधन में नेता क्लियर है। आदरणीय प्रधानमंत्री श्री Narendra Modi जी हमारे नेता हैं, उन्हीं के नेतृत्व में हम लोग 2024 में चुनाव लड़ेंगे। और इस गठबंधन में किसी को जोर जबरदस्ती से नहीं लाया गया है, ये स्वतः बना हुआ गठबंधन है। कहीं कोई हिचकिचाहट नहीं है किसी भी सीट के लिए। हम लोग चालीसों सीट पर बिहार में चुनाव लड़ेंगे। हाँ, जब सीट शेयरिंग की बात आएगी तो ये जो INDIA नाम से जो गठबंधन बना है, हम लोग देखेंगे। इनके अभी तक तो ये चेहरा नहीं बता पाए हैं। इनका कहना है कि पहले हम लोग चुनाव लड़ लेंगे, उसके बाद में जो होगा वो हम लोग नेता तय करेंगे। तो जनता देख ले कि एक तरफ माननीय प्रधानमंत्री हैं जो देश के आज तमाम विश्व के ताकतवर नेता दिल्ली में जुट रहे हैं जी ट्वेंटी के बैठक में। माननीय प्रधानमंत्री जी के ही नेतृत्व में देखिए देश आज चारों तरफ सुरक्षित और विकास कर रहा है। सिलेंडर पे 200 रुपया कम किया गया है और न जाने कई चीजों पे।
इसी सिलेंडर पर दाम बढ़ाया भी गया
सुने, सुन लीजिए, सुन लीजिए। आज जीडीपी का हालात है कि 7.8 है, जो विश्व में किसी भी देश से ज़्यादा हम लोग का अभी जीडीपी चल रहा है। ये हम लोग का जो बिजनेस है वो पूरे विश्व में बढ़ा है। तो ये भारत के 140 करोड़ भारतवासियों की जीत है। माननीय प्रधानमंत्री तो बराबर क्रेडिट देते हैं अपने देश के नागरिकों को और अपने वैज्ञानिकों को। आज चंद्रयान हम लोग का कहाँ है और देश का हम लोग का प्रतिष्ठा कहाँ है, आज हमारे पासपोर्ट का वैल्यू पूरे विश्व में क्या है, यह बताने की जरूरत है। तो ये जो टुकड़े टुकड़े गैंग है, जो कोई चाइना से पैसा लेकर Narendra Modi जी का विरोध कर रहा है, कोई कम्युनिस्ट से लिए हुए है, कोई Narendra Modi ji को नहीं चाहता है कि यह देश को एकजुट करें, शांति स्थापित करने का जब जब प्रयास देश के प्रधानमंत्री ने किया है, तब तब देश के कुछ ऐसे हम लोग के बीच में लोग हैं जो नहीं चाहते हैं कि भारत बहुत मजबूती से तरक्की करे, तो डिस्टर्ब करने वाले एलिमेंट हर समय रहे हैं। लेकिन देखिएगा कि 2024 में मतलब कहीं कोई लड़ाई में नहीं रहेगा और इस बार तो 400 पार का लक्ष्य है। यह बहुत आसानी से आप देखिएगा कि आदरणीय प्रधानमंत्री श्री Narendra Modi जी हासिल करेंगे।
नहीं, आप लोग कह रहे हैं कि भाई 400 पार, चलिए आप लोग की बात थोड़ी देर के लिए मान लिया जाए, ये कब संभव होगा? तब ना कि भाई जब आपस में जो दोस्त हैं आपके वो सही हो, वो उस मुद्दे पर आपके साथ हो, सबकी अपनी अपनी महत्वाकांक्षा है। चिराग जी को कैसे मनाइएगा, मांझी जी को कैसे मनाइएगा, उनकी महत्वाकांक्षा है कि भाई 5 सीट लड़ेंगे, चिराग जी की अलग महत्वाकांक्षा है, आपके नेता की अलग महत्वाकांक्षा है कि सीटिंग छोड़ेंगे नहीं। आप बात कर ली जाए उपेंद्र कुशवाहा की, उनकी एक अलग महत्वाकांक्षा है, तो इन लोगों को कैसे मैनेज किया जाएगा?
बिल्कुल देखिए, जब एक नेता के नेतृत्व में जब एक गठबंधन चुनाव लड़ता है तो कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर रहता है कि यहाँ पर हमको एनडीए को जिताना है, तो पार्टी उस समय गौण हो जाती है। और आप देखिएगा कि हमारे गठबंधन में कहीं कोई सीटों के लिए कहीं कोई विवाद नहीं रहेगा और यह पूर्णतः सबकी सहमति से, और हम लोग ढिंढोरा पीट कर नहीं करते हैं। आज ये जो ढिंढोरा पीट कर जो एनडीए का जो मैं, मैं, इंडिया नाम से जो गठबंधन है, निकल कर इनका कभी कुछ नहीं आया, ना पटना में आया, ना बेंगलोर में आया, ना आप कोऑर्डिनेशन कमेटी बनाते रहिए ना, आप बना दीजिए, उससे क्या मतलब है। जब धरातल पर जब आप उतरिएगा तब पता चलेगा ना। वन नेशन और वन इलेक्शन अगर हो जाता है तो आप देखिए कि यही विधानसभा के टिकट के लिए कांग्रेस और आरजेडी और वाम दल में कैसे सिर फुटौवल हो जाएगा। हमारे एनडीए रूपी गठबंधन में कहीं कोई दरार नहीं है, ना कोई विवाद है, हम लोग एक हैं और एक साथ ही हम लोग पूरे देश में चुनाव लड़ेंगे और जीतेंगे।
चलिए, चुनाव नजदीक है और ऐसे में इंडिया और एनडीए जो है दोनों के बीच मुकाबला काफी दिलचस्प देखने को मिल रहा है। दावे किए जा रहे हैं, कोई वापसी का दावा कर रहा है तो कोई यह कह रहा है कि अब दोबारा वापसी नहीं करेंगे। अब देखने वाली बात होगी, सब कुछ तय करना है जनता को, जनता किस तरीके से अपना मूड और मिजाज जो है वो तय करती है। आप क्या सोचते हैं, अपनी प्रतिक्रिया कमेंट्स बॉक्स में रखिए। अगर आप मेरे चैनल को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो कर लीजिए।